बच्चों मैं पता है आप लोगों से करीब दो हज़ार बच्चे अभी भी लाइव हैं, तो मैं आपसे ये देखता हूं कि यार ये लोग इतने शिद्दत से मेरे साथ सूर्य बैच में मेहनत कर रहे हैं, तो बच्चे इतना लगाव आपसे हो गया है, मैं ईमानदारी से कह रहा हूं कि यार आपकी नौकरी नहीं लगी ना, हमारा पढ़ाना बेकार है। जो उसी दिन से लगातार बच्चा लाइव है, अगर मैं उसकी भी नौकरी नहीं लगवा पाया तो मेरा पढ़ाना बेकार है, क्या पैसे का इसका फायदा है बच्चे। तो भाई जिसने मुझे टाइम दिया है, मैं चाहता हूं कि मैं उसको बदले में नौकरी दूं। और बच्चे बस प्लीज लगे रहना, हिम्मत मत हारना, नवंबर में एग्जाम हो जाएगा, ये आप मुझसे ले लो आज ही, ठीक है बच्चों। नवंबर में एग्जाम हो जाएगा, पूरा पूरा चांस है, नवंबर का स्लॉट खाली है, वो जीडी के लिए ही है, ठीक है। और नवंबर मतलब चांसेस हैं, देखिए एक परसेंट दो परसेंट में कुछ भी हो जाता है, उसका नहीं, लेकिन मुझे एक आइडिया आपको देना बनता है। तो भाई आप ऐसे सोच के चलिए, नवंबर टारगेट है मेरे पास, जुलाई मेरा चल ही रहा है, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर तो मानो ही मत, ठीक है। तीन से चार महीने के बीच का मेरे पास एग्जाम निकालने का टाइम है। क्या मैं तीन से चार महीने नहीं पढ़ सकता लग के? अगर नहीं पढ़ सकता तो लानत है मुझ पे। क्या मैं नौकरी लेने के लिए इतनी खून पसीना और नहीं कर सकता क्या? भाई नब्बे टारगेट करो, आप हमारे टेस्ट में नब्बे लाओ। इतना भरपूर समय है, इतने टाइम से सूर्या बैच आया है, इतने टाइम से आपको सारी चीजें मिल रही हैं बेटा। ये ऐप पे जो भी अच्छा है आपके एग्जाम तक कहीं नहीं जाएगा, आराम से इससे स्टडी करो, ठीक है। तो भाई कुल मिलाकर के थोड़ा सा वैकेंसी लेट हो रही है, इससे प्लीज डिमोटिवेट मत होना, क्योंकि आप लगातार मेरे साथ जुड़े हुए आए हो, बहुत मेहनत आपने यहां तक की है, मैंने आपके साथ की है। आप प्लीज लगे रहना, अपने घर वालों के, अपने मम्मी पापा का चेहरा अपने सामने रख के कि वो कितनी आशा आप लोगों से लगाए बैठे हैं, कितना टाइम आपको दे रहे हैं। भाई ऐसे भी बच्चे हैं कि जो अपने मम्मी पापा के लिए, जिनको मतलब घर में शाम को सोचने मतलब सोचना पड़ता है कि आज मैं शाम को क्या खाऊंगा, घर में अनाज है या नहीं है, ऐसे लोग भी इसकी तैयारी कर रहे हैं। और वो सोच पहले कमाने जाते हैं, मजदूरी करते हैं, फिर आके पढ़ते हैं। भाई बहुत तरस आता है, बता रहा हूं मैं आप लोगों को। ऐसे ऐसे बच्चे, बहुत सारे बच्चों को ऐसों को हमने फ्री भी कोर्स दिया है, बहुत मजबूरियां हैं बच्चों की, ठीक है। तो बहुत अब वो बच्चे उन सब चीजों को दूर करने के लिए आपको बस थोड़ा सा पढ़ना ही तो है। तो आपको अगर घर में सुविधा मिल रही है, आपके माँ बाप आपको सपोर्ट करें, बहुत खुशकिस्मत हो। आपको सिर्फ पढ़ना है बच्चे, सिर्फ पढ़ना है, बहुत खुशकिस्मत हो आप, ठीक है। उन बच्चों का दर्द समझो। और अगर बच्चे आप मान लीजिए आपके पापा बेरोजगार थे, आपको वो पढ़ा रहे हैं, बहुत मेहनत से पढ़ा रहे हैं, लेकिन क्या होता है कि जब पिताजी बेरोजगार रहे हों तो बच्चों को जैसे तैसे करके पढ़ा जाते हैं। उन्होंने चाहे अपने भैंस बांधी हो, चाहे खेत किया हो, खेती की हो, वो पढ़ा जाते हैं। लेकिन बच्चों वो आपसे उम्मीद करते हैं और पूरी पूरी जान लगा देते हैं आपके पीछे, लेकिन इत्तेफाक से उनके दो तीन बेटे हुए, जमीन भी बट गई, आगे भैंसों का काम रहा ही नहीं। और बच्चे आप सोचो कि आपका उनके मुकाबले अगर आप बेरोजगार रहे तो आपका जीवन और मुश्किल हो जाएगा, ठीक है, आपके बच्चों का और मुश्किल, तो गरीबी इस कदर बढ़ती चली जाएगी आपकी फैमिली में कि आपको बच्चे यही स्थिति आ जानी है, शाम को सोचना पड़ेगा। आप नहीं सोचोगे, आपको चलो पिताजी ने दिया है तो आप करना करना खाना कर लोगे हो सकता है, लेकिन आपके बच्चे नहीं सरवाइव कर पाएंगे, अच्छे स्कूल में पढ़ा नहीं पाओगे, मतलब पूरी लाइफ मतलब मैं कह रहा हूं नरक बन जाएगी। तो प्लीज मेहनत करिए, ठीक है। एक घर में एक सरकारी नौकरी लगती है तो पांच लोगों का जीवन सुधरता है, माँ बाप और पत्नी और दो बच्चे, तो भाई पांच छह लोगों का कम से कम फर्क पड़ता है, सोच के देखिए, ठीक है। तो प्लीज मेहनत करिए। तो ये ऐसे ही नहीं कही जाती, ये बातें रोज रोज नहीं कहता मैं, है ना। तो भाई ये अपने आप को प्लीज झोंकिए, थोड़ा सा ज्यादा झोंकना पड़ रहा है कोई बात नहीं, ये तो सबको पता है कि वैकेंसी आएंगी। बताओ बच्चों पता है कि नहीं? पक्का पता है ना वैकेंसी आएंगी, ऐसा तो होगा ही नहीं कि वैकेंसी ना आए, पर उनमें हमारा सिलेक्शन होगा। क्या हम श्योर हैं कि मेरी एक सीट उनमें पक्की है? नहीं है तो भाई मेहनत करो, श्योर हो जाओगे, सौ प्रतिशत श्योर हो जाओगे, ठीक है। तो आपको भगवान ने हाइट दी है तभी आप इसकी तैयारी कर रहे हो, ठीक है। आपको भगवान ने इस फिजिकली फिट बनाया तभी तैयारी कर रहे हो, नहीं तो जिनकी हाइट नहीं है और जो बिल्कुल गरीब है और जो बच्चा लग सकता होशियार भी है लेकिन इतना होशियार नहीं कि वो सिविल में जॉब ले पाए कहीं, ठीक है। तो प्लीज मेहनत करो, सबसे आसान नौकरी मिल जाती है इसमें, है ना। तो आपको समझाना मेरा काम है बच्चे, बाकी आपकी मर्जी है जैसा भी आप चाहो। तो देखिए बच्चे,